हेलो फ्रेंड्स, जिन लोगों को अपने चेहरे पर ग्लो लेके आना है या चेहरे पर कील मुहासों की समस्या है, या जिन लोगों को डायबिटीज़ है, या जिन लोगों का वेट काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है, या जिन लोगों को अपने बालों को मजबूत करना है वो भी बिना किसी साइड इफेक्ट्स के, तो उन लोगों के लिए आज की यह वीडियो बहुत ही खास होने वाली है। आज की इस वीडियो में हम aloevera juice के बारे में आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे aloevera juice का उपयोग किन समस्याओं को ठीक करने के लिए यूज में लिया जाता है, इस जूस का उपयोग कब और कितनी मात्रा में सेवन करना होता है और इस जूस को कौन से ऐसे लोग हैं जिन्होंने यूज नहीं करना है। तो पूरी और सही जानकारी पाने के लिए आप इस वीडियो को एंड तक देखें। मैं आपका दोस्त पवन शर्मा और Hamara Medical Channel में आपका स्वागत है। अब बात कर लेते हैं aloevera juice पीने से आपको क्या-क्या फायदे नजर आते हैं। बात कर तो जिन लोगों को पेट से जुड़ी किसी तरह की कोई समस्या रहती है, यानी कि जिन लोगों को कब्ज की समस्या रहती है, पेट में गैस और एसिडिटी बनी रहती है, या जिन लोगों को पेट में गर्मी बनती है, अगर आप aloevera juice का यूज करते हैं तो आप पेट से जुड़ी सभी समस्याओं को ठीक कर सकते हैं। अगर आपको भूख कम लगती है, जिन लोगों का बॉडी वेट काफ़ी कम है, शरीर से दुबले पतले हैं, अगर वह भी aloevera juice का यूज करते हैं तो इससे उनकी भूख अच्छी खासी बढ़ जाती है। इसके अलावा aloevera juice का यूज करने से आपका पाचन तंत्र काफ़ी मजबूत हो जाता है। जिन लोगों को कुछ भी खाया पिया नहीं लगता है, अगर आप aloevera juice का यूज करते हैं तो इससे आपका डाइजेस्टिव सिस्टम काफ़ी मजबूत हो जाता है और आप जो भी भोजन खाते हैं उसमें जो भी पोषक तत्व होते हैं वही सभी आपको अच्छे तरीके से मिल जाते हैं और आपका शरीर काफ़ी हेल्दी हो जाता है। इसके अलावा अगर आप aloevera juice का नियमित रूप से सेवन करते हैं तो आपके बॉडी के टॉक्सिन्स बाहर निकल जाते हैं, जो कि बॉडी वेट को कम करने के लिए काफ़ी फायदेमंद माने जाते हैं। अगर आप नॉर्मल एक्सरसाइज और डाइट को थोड़ा सा कंट्रोल करते हैं और साथ ही आप aloevera juice का यूज करते हैं तो aloevera juice आपको वेट लॉस करने में काफ़ी फायदेमंद साबित होता है। इसके अलावा जिन लोगों को कील मुहासों की समस्या है या जो लोग चेहरे पर चमक पाना चाहते हैं वह लोग भी aloevera juice का यूज कर सकते हैं। इसके अलावा aloevera juice का उपयोग बाहरी और अंदरूनी स्किन को ठीक करने के लिए भी यूज में लिया जाता है। अगर आप डेली रूटीन में aloevera juice का यूज करते हैं तो इससे आपकी आलस और सुस्ती दूर हो जाती है, आपके शरीर में ऊर्जा का विकास होता है और आप ताजगी फील करते हैं। जिन लोगों को डायबिटीज की समस्या है, अगर वह थोड़ा खान पान का ध्यान रखते हैं और थोड़ी सी सैर स्टार्ट करते हैं, अगर उसके साथ में एलोवेरा जूस का यूज करते हैं तो जल्दी ही उनकी डायबिटीज कंट्रोल हो जाती है। इसके अलावा एलोवेरा जूस में मल्टीविटामिन्स, एंटीऑक्सीडेंट्स और मिनरल जैसे गुण पाए जाते हैं जो आपके शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने का काम करते हैं और आपका शरीर जल्दी से बीमार नहीं होता। और बात कर तो एलोवेरा जूस का यूज करने से आपका हार्ट काफ़ी स्वस्थ रहता है, जिससे आपको हार्ट से जुड़ी समस्याएं कम हो जाती है। अगर आपको जोड़ों में दर्द की समस्या है, अगर आप डेली रूटीन में एलोवेरा जूस का यूज करते हैं तो आपको दर्द से भी काफ़ी मात्रा में आराम मिलता है। अगर आपके बाल कमज़ोर है तो बालों को मजबूत करने के लिए, बालों को स्वस्थ बनाए रखने के लिए भी एलोवेरा जूस का यूज लिया जाता है। इसके अलावा एलोवेरा जूस में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, जिससे कि आपके शरीर में इन्फेक्शन होने की संभावना कम हो जाती है। इसके अलावा एलोवेरा जूस का उपयोग खून को साफ करने के लिए भी यूज में लिया जाता है। तो फ्रेंड्स, यह थे एलोवेरा जूस के कुछ फायदे। अब फायदे जानने के बाद हम जान लेते हैं एलोवेरा जूस का यूज किस तरीके से और कितनी मात्रा में करना होता है। बात कर तो सबसे पहले आप एक बात को नोट कर ले, एलोवेरा जूस को आपने सुबह खाली पेट ही सेवन करना होता है। इसके लिए आपने सबसे पहले बोतल को अच्छे तरीके से हिला लेना है। उसके बाद आपने आधे गिलास में नॉर्मल पानी को लेना होता है। उसमें आपने 20 से 25 एम एल एलोवेरा को मिक्स कर देना है। अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद आपने एक जगह पर बैठकर एलोवेरा का सेवन करना होता है और एलोवेरा के सेवन करने के 30 से 45 मिनट के बाद ही आपने कुछ खाना होता है, तभी एलोवेरा जूस अपना सही तरीके से काम करता है। तो इस तरीके से आपने एलोवेरा जूस का सेवन करना होता है। अब बात कर लेते हैं कौन से ऐसे पेशेंट है जिन्होंने एलोवेरा जूस का यूज करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लेनी है। बात कर तो ब्रेस्ट फीडिंग और प्रेग्नेंट महिलाओं को एलोवेरा जूस का यूज नहीं करना है। जो बच्चे 5 साल से कम एज के हैं या जिन लोगों को किसी तरह की कोई गंभीर बीमारी है या जो लोग सुबह खाली पेट किसी तरह की कोई दवा का सेवन करते हैं तो उन लोगों को एलोवेरा जूस का सेवन करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लेनी है। एलोवेरा जूस आपको मार्केट में दो सौ रुपये के करीब किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, यह थी एलोवेरा जूस के बारे में पूरी जानकारी। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you.